पर डायरेक्टर साहब रख देंगे। तब और आपकी पहली प्लेट दिखा दीजिएगा। ये देखिए, आज सुबह के फ्यूचर्स और मोमेंटम पिकअप कर रहे हैं और तब और अब की प्लेट दिखाई कि कहाँ छोड़े थे और क्या डिफरेंशियल है जिसे अब आज सुबह हम डाइजेस्ट कर रहे हैं। तीनों बेंचमार्क जहाँ छोड़े थे उससे कहीं ऊपर ट्रेड कर रहे हैं। ऐसे में नीरज जी से जान लिया जाए चल क्या दिया है। कुछ कंपनी स्पेसिफिक तो हेडलाइन में प्रोड्यूसर साहब ने लिख दिया है, उसके अलावा वो इनिशियल जॉबलेस और ये वो पता नहीं क्या क्या अपडेट्स आने थे।
हम्म।
क्या मूड है, क्या चल रहा है, इतनी तेजी इक्विटी में क्यों?
यार सिर्फ एक आदमी इसके लिए जिम्मेदार है, एक आदमी नहीं, एक कंपनी जिम्मेदार है। आदमी भी कह सकते हैं आप, apple.
तो अकेला वो स्टॉक चला कि उसके साथ उसके फेरी वाले चले?
नहीं, वो चूंकि इस बहुत स्पेसिफिक खबर है इसलिए वो चला, उसके बाद जो चले वो नतीजों पे चले।
हाँ, अच्छा,
लेकिन apple की बात मैं कर रहा हूँ, कंपनी ने इतना बड़ा बाईबैक अनाउंस किया है 110 बिलियन डॉलर्स का। इन्होंने कॉर्पोरेट हिस्ट्री का सबसे बड़ा बाईबैक अनाउंस किया है और लगातार छठवीं बार हर साल। तो आप 18, 19, 20, 21, 22 सब जोड़ते चले जाओ, अपने रिकॉर्ड को उन्होंने तोड़ा। तो स्टॉक में इसीलिए आठ परसेंट की तेज़ी बनी, आफ्टर आवर्स में तेज़ी बनी है क्योंकि नतीजा एकदम उसी के आसपास आया था। नतीजे भी बुरे नहीं हैं, जितना इन्होंने गाइडेंस दिया था उससे स्लाइटली बीट है। एनालिस्टों ने थोड़ी और उम्मीद लगा रखी थी, तो कुछ लोग कह रहे रेवेन्यू उम्मीद से कम है। अरे कम हम कुछ नहीं आया यार, उसने बीट किया है। बावजूद कि China में कितनी प्रॉब्लम है, माल बिक नहीं रहा है, रिफर्बिश फ़ोन बिक नहीं रहा है, स्टिल इतने बढ़िया नतीजे और ऊपर से बाईबैक। तो इसने market को ड्राइव किया। दूसरा जो बड़ा धांसू नतीजा आया वो क्वालकॉम का आया था। क्वालकॉम ने बहुत सॉलिड नतीजे पेश किए, स्टॉक 10 परसेंट ऊपर है। पुरानी कार बेचने वाली कंपनी कारवां ने बहुत अच्छे रिजल्ट पेश किया, स्टॉक चौंतीस परसेंट ऊपर है। अभी कर लो आप महंगाई कम।
पुरानी कार बेचने कंपनी का नाम कारवां है वहां पे, ये हिंदी वाला नाम है क्या,
कारवां ओल्ड, हाँ हिंदी वाला समझ लिया नहीं, कारवां बोलो ना हिंदी में, कैरवैन क्या होता है।
या कैरावैन होगा उनके यहाँ वाला?
तो कहने का मतलब मेरा ये है कि अगर कैरवान के रिजल्ट इतने अच्छे आ रहे हैं तो मुझे नहीं लगता कि इन्फ्लेशन नीचे आएगा। यूज्ड कार वहाँ सबसे बड़ा कंपोनेंट होता है इन्फ्लेशन के अंदर। तो पूरी तरीके से नतीजों पे फोकस था और उसी के हिसाब से market ने रिएक्ट किया है। बहुत सॉलिड रिएक्शन देखने को मिला है। कल हम बात कर रहे थे कि वेज बहुत बढ़ी है, आर्ली वेज पाँच परसेंट बढ़ी है और डिटेलिंग आई थी कल उसकी बहुत। तो market ने उसको बहुत पॉजिटिवली नहीं लिया क्योंकि वो डैम्पनर था तो उसका रिएक्शन हो चुका था मंगलवार को, लेकिन कल रिजल्ट पे पूरा फोकस था।
हम्म, रिएक्शन जोल्ट्स वाला रिएक्शन हो चुका था ऑलरेडी, ऐसा करो।
जोल्ट प्लस वेज हाइक वाला, वेज हाइक की जो क्वार्टरली रिपोर्ट आई वो बहुत तूफानी रिपोर्ट है, तनख्वाहें बहुत बढ़ी लोगों की।
हाँ,
और जो जॉबलेस क्लेम वाला सौ सौ नंबर, कोई बहुत बढ़ के नहीं आया।
अब उस अब तो बड़ा इंतजार है तो छोटे का कौन फोकस करेगा?
हाँ, तो अभी उसका बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मुझे लगता है कल इस पे हुआ। डोडैश का स्टॉक दस परसेंट गिरा है कल, उनका नतीजा अच्छा नहीं आया था, प्योरली लोकल रिएक्शन था, लेकिन market को apple ने, technology stocks ने ड्राइव किया, ऊपर गया।
तो आप अच्छे संकेत लेके चलो। हालाँकि आप क्यों लेते नहीं हो वहाँ से? लेते हो?
हम्म।
नहीं लेते।
नहीं तो एक स्टार्टिंग पॉइंट मिल जाता है।
हाँ, स्टार्टिंग पॉइंट एक मिलता है वहाँ पे।
उसके बाद तो किस्मत अपनी।
तीन सौ तिहत्तर कंपनियों के रिजल्ट आ चुके हैं एस एन पी फाइव हंड्रेड के, उसमें से सतहत्तर परसेंट कंपनीज ने out of three seventy three estimate बीट किया है।
हाँ। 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 बीट क्या? अपने इतना अच्छा नहीं गया। अपने ऐसी बीट नहीं है।
अपने ये वाला सीजन इतना अच्छा नहीं जा रहा है ना,
जैसे अभी किसी दिन मैं कमाई का अड्डा कर रहा था तो एक्सपर्ट ने सही कहा था। मीनिंगफुल बीट तो सिर्फ़ बजाज ऑटो ने दिया आपको। अदरवाइज़ बहुत बड़ा बीट कहाँ है? बीट कहाँ है? सब लार्जली इन लाइन या थकी नंबर्स हैं।
इन लाइन इन लाइन यस, हाँ ये बात तो सही है।
इन लाइन लाइन टाइप चल रहा है अपना वाला। हम्म। भाई साहब ये है कहानी ग्लोब की। ये कई बार कह चुके हैं, जो भी खबरें इक्विटी पे फोकस करिए, गजब का मूव बना हुआ है। कल अच्छी तेज़ी थी, आज फ्यूचर्स अच्छी तेज़ी का इंडिकेशन दे रहे हैं, तो कोनो दिक्कत नहीं है। पूरा एशिया जितना खुला है बढ़िया ट्रेड कर रहा है, गिफ्ट निफ्टी बढ़िया संकेत दे रहे हैं। हाँ ये जरूर था, हमारा बाजार प्लीज लिखाइएगा स्क्रीन पे। ट्यूसडे को जाते जाते आखिरी एक घंटे में तगड़ी प्रॉफिट टेकिंग आई थी, सारे गेन्स वाइप आउट हुए। उसके बाद जब हम लौट के आए थर्सडे को तो एकदम एक रेंज बाउंड सेशन था, पर उस रेंज बाउंड में बायसनेस कह सकते हैं आप पॉजिटिव साइड पे रही लार्जली पूरे सेशन में। सतपुते साहब गुड मॉर्निंग। ये सारे क्यूज, डेटा पॉइंट्स सब कुछ समझ के आपका मन क्या कर रहा है इस फिर, क्योंकि सामने खड़ा है वीकेंड, तेजी करने का मन बन रहा है। ये जो आधा परसेंट का वाकई का अगर गैप मिलता है तो हम वापस वो हाइज को हिट कर रहे होंगे वहाँ पे जहाँ पे एक सप्लाई ओवरहैंग हम आमतौर पे आता है।
जी।
तो ऐसे में रणनीति क्या होगी सतपुते साहब?
First of all Ashish ji good morning and Neeraj ji good morning and good morning everyone. Ashish ji देखिए, मेरी नजर तो डेफिनेटली यही कहती है कि जो चार्ट सजेस्ट कर रहा है कि 22,500 और 22,550 ये जब तक निफ्टी का सपोर्ट मेंटेन है तब तक पूरे पूरे चांसेस है कि ये जो रेजिस्टेंस जहाँ पे हम लोग हिट करके रुक रहे हैं वो है 22,780 से लेके 22,800, 22,800 पे कॉल राइटर खड़े हैं। तो मुझे लगता है जब तक ये रेंज इंटैक्ट है तब तक निफ्टी में बाय जो है वो बाय पॉजिटिव रहेगा और जो स्ट्रैटेजी रहेगी वो बाय ऑन डिप की ही रहेगी। और हमने देखा है कि इस स्ट्रैटेजी के तहत अगर आप निफ्टी में ट्रेड करते हो तो आपको उसमें मुनाफा आ रहा है, प्रॉफिट आ रहा है, लेकिन ज्यादा निफ्टी पे अगर आप फोकस करो तो उससे ज्यादा आप थोड़ा अगर स्टॉक स्पेसिफिक देखो जहाँ पे आप कह सकते हैं कि रिजल्ट रिएक्शन आप जो प्ले है अगर वो आप कैच कर पाओ तो यहाँ पे ज्यादा बेनिफिशियल है, बेनिफिशियल, बेनिफिट हो रहा है यहाँ पे इस पे। तो मुझे लगता है कि थोड़ा रिजल्ट रिएक्शन पे थोड़ा फोकस करें और निफ्टी को बाय ऑन डिप स्ट्रेटेजी रखे तो ज्यादा, अ, ट्रेड करने में मजा आ रहा है।
हम्म, तो मोटा मोटी दायरा इस समय क्लियर कट है, बिल्कुल सही, जिस तरह की पोजीशन बिल्डअप हुई हैं। और वैसे भी ऑन द वे अप बाईस पाँच सौ थोड़ा सा सरदर्द था, तो अब वो हमारे लिए बन गया अहम सपोर्ट। बाईस पाँच सौ, बाईस पाँच सौ पचास नीचे की तरफ और ऊपर वो सात सौ अस्सी, आठ सौ के जोन्स। जब तक ये दायरे के अंदर हैं, इस दायरे को प्ले करना है, गिरावट में खरीदना है, बायसनेस पॉजिटिव साइड पर रखना है। तो ये है अच्छा निफ्टी बैंक। अच्छा कल कोटक का तगड़ा प्रेशर, इवन आईसीआईसीआई के क्लैरिफिकेशन के बाद भी ऐसा लगा सुबुघाट कंटिन्यू होती रही। तो इन दोनों की वीकनेस के बावजूद बैंक निफ्टी मोटा मोटी खड़ा रहा। वो तो एचडीएफसी बैंक बढ़िया सपोर्ट के लिए आ गया कल। कैसा पोजीशन लग रहा है निफ्टी बैंक? आज होपिंग कोटक कोटक थोड़ी सी सैनिटी के साथ ट्रेड कर रहे होंगे सतपुते साहब।
आशीष जी, मुझे लगता है कि अगर आप बैंक निफ्टी का भी चार्ट देखो तो बैंक निफ्टी में भी स्ट्रेंथ है। अगर bank Nifty in particularly PSU banking अलग रखो, जैसे कि State Bank of India, Canara Bank और बैंक ऑफ बड़ौदा, ये जो तीन हम फोकस रखते हैं, मुझे लगता है यहाँ पे जबरदस्त स्ट्रेंथ है। हर डिप पे यहाँ पे बाइंग ही हो रही है और इनफैक्ट आज थोड़ा मैं ये कहूँगा कि आज ये जो तीन स्टॉक है, in particularly Canara Bank, Bank of Baroda, यहाँ पे थोड़ी नजर रखो, मुझे लगता है यहाँ पे एक रैली मिल सकती है। रही बात लेवल्स की, तो देखिए अगर बैंक निफ्टी की बात करें तो 49,000 इसका एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है और 50,000 यानी हजार पॉइंट के दायरे में बैंक निफ्टी है। तो देखिए आज के लिए इसमें ट्रेड किस तरह से बनेगा, मुझे लगता है अगर आज बैंक निफ्टी 49,350 का लेवल मॉर्निंग में अगर खुलते ही पार, पार, पार करे या आप कह सकते, कह सकते कि खुलते ही इसके ऊपर ही ब्रेकआउट दे दे, तो पूरे चांसेस है कि कम से कम 500 से 800 पॉइंट की रैली बैंक निफ्टी में आ सकती है। तो आज एक नजर मुझे लगता है कि one notch bank Nifty better लग रहा है rather than Nifty. So probably Nifty neutral रहेगा लेकिन बैंक निफ्टी परफॉर्म करेगा।
भाई साहब ये हो सकता है कल वन ऑफ्स थे कई सारे बैंक निफ्टी के कॉन्स्टिट्यूएंट्स में, आज थोड़ा सा कल हो चुका वो, तो हो सकता है निफ्टी बैंक थोड़ा सा बेहतर बिहेव करे इन कंपैरिजन टू निफ्टी। ये रणनीति वैसे वो कहते हैं ना एक बार बात निकल जाती है तो दूर तक जाती है, वो क्लैरिफिकेशन आ गया आ गया, लेकिन सबके दिमाग में कुछ भर गया वो खबर।
यार मैं तो ये कहता हूँ कि जहाँ वो रिपोर्ट लिखी गई है ना, मतलब वो हवा में नहीं लिखते।
हाँ हाँ हाँ, और अच्छी खासी डिटेलिंग है उसमें, क्यों क्यों बख्शी साहब ऐसा करना चाहते हैं, क्या है।
टाइम हो सकता है कि
खैर अभी तो स्ट्रॉन्ग डिनायल है आईसीआईसीआई बैंक की तरफ से, देखते हैं। पर कल स्टॉक का बिहेवियर भी हाईलाइट कर रहा था उस डिनायल के बावजूद। आ, ये हो गया निफ्टी निफ्टी बैंक की आज की स्ट्रैटेजी। सतपुते साहब थैंक यू सो मच जुड़ने के लिए। आप चाहो तो हमको हमें हमारे साथ जुड़े रहो, चाहे आप अपने मॉर्निंग मॉर्निंग कोर्स बोलते हैं, मॉर्निंग चोर्स,
चोर्स।
हाँ चोर्स पूरे कर लो आप। आठ बजे मुलाकात होगी आपसे पैनल में।
हाँ जी, हाँ जी, चलो बाय।
अच्छा, हंसने के बाद चला जाए।